नमस्कार दोस्तों चत्तीजगर लेटेस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय बड़ा हादसा सामने आया है। यात्रियों से भरी बस पल्टी, चार घायल, साजा से राजनांद गाव आ रही मा गंगई बस सर्विस अनियंतरित होकर गंड़ाई से लगे ग्राम दन्या के पास खेत में पलड़ गई। ठादसे के दोरान बस में 35 से अधिक यात्री सवार थे, जिसमें से चार यात्रियों के सिर्व हाथ मुह में चोट लगी है। ठादसे में कोई हताहत नहीं हुआ है। घायल यात्रियों को 108 अम्बुलेंस से दन्या प्राथमिक स्वास्थेकेंदर में ले गए, जहां प्राथमिक उप्चार के बाद एक घायल यात्री को गंड़ाई सामुदाईक स्वास्थेकेंदर में भरती कराया गया। बाकी तीन घायलों को पर पोड़ी अस्पताल से साजा रैफ़ किया गया है घटना शनिवार सुभा साड़े दस बजे की है जब मा गंगई बस सर्विस की यात्री बस साजा से राजनांद गाव आ रही थी तभी बस अनियंत्रित होकर सडक से उतर कर खेत में पलट गई खेत में बस के पलटने के बाद सवार यात्रियों में अफरा तफ्री मच गई कुछ युवा यात्री बस की खिर्की से बाहर निकल कर पुलिस की डायल 112 और एम्बुलेंस 108 को सूचना दी मौके पर पहुची 108 एम्बुलेंस वह 112 की टीम ने बस में फसे यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाला इसके बाद घायल यात्रियों को दन्या प्राथमिक स्वास्थे केंद्र ले गए तीन-चार यात्रियों को ही हलकी चोंट लगी है गंडई थाना प्रभारी सनक सोनवानी ने कहा कि बस चालक पर अपराथ दर्ज कर लिए है